आज नतीजों का दिन है और बीजेपी की जीत की स्ट्रैटेजी की अगर हम बात करें तो इसमें ज्वाइनिंग की बहुत अहम भूमिका रही, क्योंकि जिस तरह से मुलायम परिवार की बहू अपर्णा यादव से लेकर कांग्रेस की विधायक अदिति सिंह तक ने ज्वाइन किया, इसके अलावा कई जनप्रतिनिधियों ने ज्वाइन किया और बड़ी संख्या में उत्तर प्रदेश भर में लोगों को पार्टी ज्वाइन कराई। लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी की भूमिका उससे बहुत महत्वपूर्ण हो गई है, क्योंकि लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी ज्वाइनिंग कमेटी के ही इंचार्ज हैं और उनके पास ये जिम्मेदारी थी। सर, आ, कितनी महत्वपूर्ण ये बात थी पूरे चुनाव के दौरान, हर दिन हम लोग देखते थे कुछ ना कुछ ज्वाइनिंग किसी न किसी की हो रही।
नहीं, ये स्ट्रेटजी बनाकर हमने ज्वाइनिंग की प्रक्रिया निर्धारित की थी। हमारे साथ दोनों माननीय उप मुख्यमंत्री जी भी थे, माननीय दयाशंकर सिंह जी भी थे, कि जहाँ से हम पिछली बार हारे हैं क्षेत्र सीटों पर, उन सीटों पर कैसे जीत की कथा लिखी जाए। जो सीटें हम 5000 से कम वोट से हारे हैं उनका वो मार्जिन कैसे कवर किया जाए, इसको ध्यान में रखते हुए और कास्ट इक्वेशन को ध्यान में रखते हुए हमने स्ट्रेटेजी के जितने प्रस्ताव उन पर विचार किया। और सच तो यह है कि हमने लगभग 435 लोगों को ज्वाइन कराया और एक लोगों को हमने रिजेक्ट किया, लेकिन 435 लोगों के साथ पच्चीस लोगों की सूची है जो उनके साथ लोगों ने ज्वाइन किया। सभी वर्ग और बिरादरी के लोगों को ज्वाइन किया। 50 परसेंट में एससी और ओबीसी है और 50 परसेंट में बाकी सब लोग हैं। और माननीय विधायकों की अगर संख्या करें तो एमएलसी, नौ एमएलसी ने ज्वाइन किया जो वर्तमान के एमएलसी हैं, और नौ ही मेरा ख्याल माननीय विधायक हैं जिन्हें ज्वाइन किया। और जिनको हमने ज्वाइन कराया उसमें से काफी लोगों को टिकट मिला है, वो सब लोग सीट जीत कर आ रहे हैं। यानी ज्वाइनिंग की स्ट्रेटजी जो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में बनाई गई, उससे हमको जीत में मार्जिन बढ़ाने में लाभ मिल रहा है।
कुछ ज्वाइनिंग की बड़ी चर्चा रही जिसमें मुलायम परिवार की छोटी बहू अपर्णा यादव जी की ज्वाइनिंग थी। आ, आपको लगता है एक तरह से जो आ, मनोवैज्ञानिक बढ़त होती है इस तरह के जंग में, आ, चुनाव में, वो बनाने का भी काम बीजेपी ने किया, ये स्ट्रैटेजी भी रही?
निश्चित तौर पर आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी के परिवार, उनके समधी और पुत्रवधु और साढ़ू, तीन लोगों को हमने लाकर समाजवादी पार्टी के ऊपर अपना पूरा नैतिक दबाव बनाया था। कांग्रेस में जिस नारे को लेकर बहन प्रियंका गांधी वाड्रा चली थी कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, हमने उस नारे की जो चार मेन पोस्टर गर्ल थी उनमें से तीन को प्रयास किया और सौभाग्य चार को सौभाग्य से तीन हमारे साथ शामिल हो गई। इसलिए हमने तो उन पर मनोवैज्ञानिक दबाव बनाया है और स्ट्रेटेजिकल दबाव बनाकर अपनी सीटों को बढ़ाने का काम किया।
आपकी पार्टी छोड़कर भी कई लोग हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य, दारा सिंह चौहान, धर्म सिंह सैनी जो मंत्री थे, आपको लगता है कि उनका जाना एक लॉस था या उन क्षेत्र में, क्षेत्रों में भी आपने ज्वाइनिंग अलग से कराई? फिर
मैं अभी बड़ी बात तो नहीं कहना चाहता, काउंटिंग प्रारंभ हो गई है और दो तीन बजे तक पता लग जाएगा। लेकिन मेरा ये मत है, ना स्वामी प्रसाद मौर्य जीतेंगे, ना धर्म सिंह सैनी जीतेंगे, ना दारा सिंह चौहान जीतेंगे, और जो दो जो लोग छोड़ के गए थे ओम प्रकाश राजभर और उनके पुत्र, वो भी चुनाव नहीं जीतेंगे। जनता पर भरोसा है मुझे, जनता इस प्रकार के लोगों का जो चार साल ग्यारह महीने मौज लें और बारहवें महीने में उन्हें अपने सिद्धांत याद आवे। और स्वामी प्रसाद मौर्य जी की जहां तक बात है, बारहवें महीने में उन्हें एससी और ओबीसी याद आए और उसमें भी अपने लड़के का टिकट याद आया। लड़के को टिकट देते तो एससी ओबीसी चले जाते, एससी ओबीसी में उनका लड़का ही है बस। इसलिए कुल मिलाकर मेरा कहना है, जो हमें छोड़ के गए उसका हमें कोई नुकसान नहीं हुआ और जिन्होंने उनको लिया है उनका नुकसान जरूर हुआ।
एक आखिरी सवाल, ईवीएम को लेकर के पहले से ही समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव सवाल उठा रहे हैं, आपको लगता है कि ये पहले से एक भूमिका है जो तैयार की जा रही है या आ, किस तरह से इसको देखते हैं?
पिछले कई चुनाव से परंपरा हो गई है, जीत जाए तो ईवीएम की शिकायत नहीं और हारना हार जाए तो ईवीएम की शिकायत है। मैं एक बात कहना चाहता हूं, जिस ईवीएम को पकड़े जाने की बात बार बार कर रहे हैं, ईवीएम तीन प्रकार की होती है, पता नहीं ये पॉलिटिकल लोग समझते क्यों नहीं है। और तीनों प्रकार की ईवीएम, एक ईवीएम होती है जो बैलेट बॉक्स उसमें जाएगी, चुनाव में लगेगी। एक ईवीएम होती है जो रिजर्व में रखी जाती है कि अगर कोई मशीन खराब हो जाए तो बदले में जाएगी। और एक ईवीएम होती है जो कर्मचारियों को ट्रेनिंग देने के लिए होती है। तीन अलग अलग स्लॉट होते हैं और तीनों के नंबर पॉलिटिकल पार्टी को मिलते हैं। मेरा ये कहना है, एक ईवीएम अगर यहाँ मिल गई है तो हम अपने नंबर से देख लेना कि वो ईवीएम कहाँ है, कि अगर वो ट्रेनिंग किया तो कोई दिक्कत नहीं, रिजर्व किए तो भी कोई दिक्कत नहीं, हाँ अगर बैलेटिंग मशीन है वो तो नुकसानदेह है। इतना सब कुछ चुनाव आयोग के द्वारा स्पष्टता और पारदर्शिता के बावजूद ये ईवीएम का हल्ला मचा रहे हैं। सब हार के पहले अपना जैसे कहते हैं ना, आंसू पोंछने की कवायद कर रहे हैं।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये हैं डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी, बीजेपी की ज्वाइनिंग कमेटी के इंचार्ज, और इस बार ज्वाइनिंग की बड़ी भूमिका नजर आ रही है बीजेपी की स्ट्रैटेजी में, जहां मुलायम परिवार की बहू के अलावा और अन्य सदस्यों को भी ज्वाइन कराया गया, तो साथ ही कई विधायकों को, पूर्व विधायकों को ज्वाइन कराया गया, जिससे उन क्षेत्रों में बढ़त ली जा सके जहां बीजेपी पहले से थोड़ी कमजोर है। वीडियो जर्नलिस्ट रोहित मिश्रा के साथ शिल्पी सेन, लखनऊ, आज तक।